हाय एवरीवन, अब बात करते हैं PHP के अंदर Late Static Binding के बारे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और हाँ, अगर आपको स्टैटिक मेथड्स और स्टैटिक प्रॉपर्टीज़ के बारे में बिल्कुल भी आइडिया नहीं है, कभी उनका नाम भी नहीं सुना, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि इससे पहले वाली वीडियो इस प्लेलिस्ट के अंदर से इसके जस्ट ऊपर वाली वीडियो देख लेना, आपको ये वाला टॉपिक आराम से समझ में आएगा उसके बाद। बट हाँ, अगर आपको बेसिक आइडिया है, उसकी थ्योरी भी पता है, तो आप लोग इस टॉपिक से स्टार्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ऑलराइट, अच्छा जी, इस पार्ट में क्या देखने वाले हैं, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा Late Static Binding क्या होती है, क्यों इसका यूज़ करते हैं। इसको इंप्लीमेंट करने के लिए हमें एक पेरेंट क्लास और एक child class दोनों चाहिए। उसके बाद में हम लोग स्टैटिक मेथड्स और स्टैटिक प्रॉपर्टीज डिक्लेयर करेंगे उनमें, और फिर हमारा एग्जाम्पल बन जाएगा Late Static Binding का। लास्ट में कुछ इंटरव्यू क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे। ये हमारी PHP की प्लेलिस्ट है, 102 पार्ट्स इसके अंदर आ चुके हैं और भी बहुत सारे पार्ट आने वाले हैं। उसके बाद एक प्रोजेक्ट भी आएगा। हर एक टॉपिक के साथ इंटरव्यू क्वेश्चंस, एग्जांपल्स वगैरह कवर कर रहे हैं जो आपकी जॉब में, प्रोजेक्ट में, इंटरव्यू क्वेश्चंस के अंदर हेल्प करेंगे। सो ओवरऑल काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट है, पूरी देखना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया। ठीक है, अब चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ कि Late Static Binding क्या होती है। ध्यान से सुनना जो मैं कह रहा हूं, अगर फिर भी कुछ प्रॉब्लम रहेगी, आपको अच्छे समझ में ना आया तो कोई बात नहीं, जब प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट करके देखेंगे ना तब आपको 100% चीजें आराम से समझ में आने वाली हैं। Late Static Binding की हेल्प से हम लोग करंट क्लास के स्टैटिक मेथड्स को कॉल कर सकते हैं डायरेक्टली इनहेरिटेंस के अंदर। तो क्या जब हम लोग इनहेरिटेंस कॉल करते हैं, three two one, late static binding की हेल्प से हम लोग करंट क्लास के स्टैटिक मेथड्स को कॉल कर सकते हैं इनहेरिटेंस के साथ। अब आपके पास एक क्वेश्चन रहेगा कि क्या इनहेरिटेंस के अंदर हम लोग without late static binding static methods को कॉल नहीं कर सकते? कर सकते हैं, बट एक सिनेरियो आता है जहां पे आप लोग डायरेक्टली स्टैटिक मेथड्स को कॉल नहीं कर पाओगे। मैं आपको बताता हूं। मान लो आपके पास एक पेरेंट क्लास है, एक child class है, राइट। पेरेंट क्लास के अंदर भी एक सेम स्टैटिक मेथड डिक्लेयर है जो कि child class के अंदर है। मान लो x नाम से एक पेरेंट क्लास में स्टैटिक मेथड डिक्लेयर है और चाइल्ड के अंदर भी x नाम से स्टैटिक मेथड डिक्लेयर है। तो जब भी आप लोग x वाले मेथड को child class के साथ कॉल करोगे ना स्टैटिक मेथड को, तो पेरेंट वाला ही कॉल होगा, चाइल्ड वाला कभी भी कॉल नहीं होगा, राइट। उसको कॉल करने के लिए हमें Late Static Binding करनी पड़ती है और ये कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, जस्ट एक कीवर्ड का फर्क है। समझाने के लिए इतना बड़ा टॉपिक बताना पड़ रहा है, अदरवाइज जस्ट एक कीवर्ड की बात होती है, उससे आपकी Late Static Binding आराम से इंप्लीमेंट हो जाती है। ऑलराइट, अब इसको प्रैक्टिकली समझते हैं, आपको और चीज़ें क्लियर होंगी। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक क्लास बनाता हूँ। मान लो हमारा एक ई कॉमर्स वाला प्रोजेक्ट बन रहा है, उसके अंदर हम लोग एक क्लास बना रहे हैं जिसके अंदर पूरी कंट्री के अंदर कितने प्रोडक्ट सेल हुए उसके बारे में जानकारी मिलेगी और एक सिटी के अंदर कितने प्रोडक्ट सेल हुए उसके बारे में जानकारी मिलेगी, राइट। तो मैं पहले बनाता हूं कंट्री आ, सेल कर देता हूँ, राइट, या फिर प्रोडक्ट सेल कर देता हूँ इस तरीके से। अब बेटर है कि सेल ही कर देते हैं, वो थोड़ा सा ईजी रहेगा, राइट। यहाँ पे सेल कर देता हूँ, कंट्री सेल, और इसके अंदर क्या होगा, यहाँ पे हम लोग एक स्टैटिक मेथड डिक्लेयर करते हैं, स्टैटिक प्रॉपर्टी डिक्लेयर कर लेते हैं पहले, वो इजी रहेगा। स्टैटिक प्रॉपर्टी, और यहाँ पे लिखा मैंने टोटल सेल कि कितनी हमारी वहाँ पे सेल हुई, तो यहाँ पे लिखते हैं कि एक हज़ार प्रोडक्ट्स हमारे सेल हो गए। डायरेक्टली मैंने यहाँ पे लिख दिया, राइट, कुछ मैं यहाँ पे if and but नहीं लगाना चाहता, डायरेक्टली मैंने लिख दिया कि एक हज़ार हमारे प्रोडक्ट्स हैं वो सेल हुए, ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं, एक हमारा एक स्टैटिक मेथड है। अब इसी तरीके से हमारे पास इसके अंदर एक और क्लास है जिसका नाम है यहाँ पे सिटी, सिटी सेल, और इसके अंदर भी हमारे पास एक टोटल सेल नाम से है, और इसके अंदर हमारे पास ओनली लेट से कि पचास प्रोडक्ट्स ही सेल हुए, राइट, दोनों में इसमें कोई दिक्कत नहीं है। देन मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक लेट से ऑब्जेक्ट बनाता हूँ डॉलर सिटी के नाम से, और यहाँ पे करता हूँ city sale, new city sale आएगा, सॉरी न्यू सिटी सेल, और उसके बाद में हम लोग यहाँ पे इवन वैसे देखा जाए तो हमें प्रोडक्ट्स इसको कॉल करने की जरूरत नहीं है, बट दैट्स फाइन. मैं यहाँ पे एक और मेथड कॉल करूँगा, बनाऊंगा, जिसका मैं यहाँ पे नाम सिंपली रखता हूँ गेट टोटल सेल, राइट, और ये हमारा हम लोग यहाँ पे एक फंक्शन डिक्लेयर कर देंगे, ठीक है जी। देन इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, एको कर देते हैं। स्टैटिक मेथड को कैसे कॉल करते हैं, इसके हमें ऑब्जेक्ट बनाने की जरूरत नहीं होती है, डायरेक्टली करते हैं सिटी सेल, या फिर आप कर सकते हो self colon colon dollar total sale, इस तरीके से, राइट। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, डॉलर सिटी, और इसमें करते हैं गेट टोटल सेल। अब इसको मैं यहाँ पे रन करके देखता हूँ हमारे यूआई के ऊपर। जैसे मैं इसको रन करने की कोशिश करता हूँ तो हमारे पास पहले आएगा एक एरर, बिकॉज यहाँ पे सेल्फ आएगा, राइट, कुछ और ही लिख दिया था। तो यहाँ पे 50 प्रोडक्ट हमारे सेल हो गए, कोई दिक्कत नहीं है। अब मान लो इस क्लास को ना हम लोग इनहेरिट कर रहे हैं यहाँ पे, बिकॉज इसकी कुछ प्रॉपर्टीज की हमें सिटी क्लास के अंदर मान लो जरूरत पड़ती है, तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, एक्सटेंड्स, और यहाँ पे लिखेंगे कंट्री सेल, इस तरीके से। और इसके अंदर पेरेंट के अंदर भी एक सेम ही मेथड है हमारे पास, इस तरीके से, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। तो अब मुझे अगर सिटी की सेल चाहिए तो मैं इसी मेथड को कॉल करूंगा ना, और यहाँ पे आगे चेक करता हूँ तो हमारे पास सेल आ गई 50। बट एक चीज देखो, ये मेथड और ये मेथड दोनों के अंदर रिपीट हो रहा है, राइट। जब पेरेंट के अंदर भी सेम मेथड और चाइल्ड के अंदर भी सेम मेथड है तो मैं इसको रिमूव कर सकता हूँ यहाँ से। तो मैंने इसको कर दिया यहाँ पे रिमूव, कि हम लोग पेरेंट वाले मेथड को यूज कर लेते हैं। अब क्या सेल आनी चाहिए, पचास आनी चाहिए, बिकॉज इसके अंदर तो क्या है, जो सेल है वो पचास ही है। बट अब किसकी सेल आएगी, इसकी सेल आ जाएगी। अब इसको रिफ्रेश करके देखो, यहाँ पे आ गई सेल एक हज़ार, राइट। तो ये तो प्रॉब्लम हो गई ना कि हम लोग चाइल्ड की सेल कभी ले नहीं सकते, और लेंगे तो हम लोग इसको रीडिफाइन करना पड़ेगा यहाँ पे, बट फिर इसकी इनहेरिटेंस की का फायदा ही कोई नहीं है। तो इसके लिए क्या करते हैं हम लोग, इसको करते हैं Late Static Binding. और Late Static Binding बस एक चीज से हो जाती है, यहाँ पे सेल्फ की जगह पे लगा दो स्टैटिक, और जैसे आप लोग स्टैटिक लगाओगे अब यहाँ पे आ गया पचास, राइट। और हाँ, ऐसा नहीं है कि अब हर बार पचास ही आएगा। अगर आप लोग यहाँ पे ना सिटी की जगह पे मान लो इसका ऑब्जेक्ट बना देते हो, कंट्री सेल वाला, इसका ऑब्जेक्ट बना देते हो, एक बार के लिए यहाँ पे देख लेते हैं, तो अब देखो कितनी आ रही है, एक हज़ार। तो अगर पेरेंट का ऑब्जेक्ट बनेगा तो पेरेंट वाली सेल निकल के आएगी, टोटल सेल निकल के आएगी, चाइल्ड का बनेगा तो चाइल्ड वाली टोटल सेल निकल के आएगी। मैं फिर से यहाँ पे चाइल्ड वाला लिखता हूँ, यहाँ पे पचास आ गया। सेम इसी तरीके से आ, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि आ, आ, बस आपको प्रॉपर्टीज ही लगानी है। मान लो आपके पास यहाँ पे एक और फंक्शन है जिसका नाम है, ये स्टैटिक फंक्शन होगा हमारा, जिसका यहाँ पे नाम रख सकते हैं, लेट से पहले स्टैटिक बना देते हैं इसको, स्टैटिक, और इसका मैं यहाँ पे कर लेता हूँ एरिया नेम, कि एरिया नेम क्या है इस तरीके से, राइट। और स्टैटिक की स्पेलिंग ठीक करेंगे, राइट। और इसके अंदर हम लोग क्या कर देते हैं, एको बाय डिफॉल्ट मान लो यहाँ पे बता रहा है इंडिया, यहाँ पे कंट्री है इंडिया, ठीक है। और इसके अंदर एक और हमारे पास स्टैटिक मेथड है इसी तरीके से, यहाँ पे है नोएडा, कि हम लोग यहाँ पे नोएडा की सेल दिखा रहे हैं, ठीक है। तो अब मैं एक और मेथड बनाता हूँ यहाँ पे जो मुझे बताया कि मेरा करंट एरिया क्या है। तो मैं यहाँ पे करूँ गेट एरिया नेम इस तरीके से, ठीक है। सो गेट एरिया नेम करा, तो इसके अंदर मैं क्या रखूंगा, गेट एरिया नेम के अंदर बेसिकली यहाँ पे करूंगा self colon colon area name इस तरीके से, राइट। और अब मैं इसको कॉल करता हूँ, जैसे कि डायरेक्टली यहाँ पे गेट एरिया नेम वाला मेथड है, इसको कॉल करता हूँ अब मैं यहाँ पे, ठीक है। जैसे इसको कॉल करूँगा तो मुझे यहाँ पे क्या आ गया, एरर आ गया। लाइन नंबर थर्टीन पे एरर फिक्स करते हैं पहले तो, सेमी कोलन्स लगाने भूल गए। जावास्क्रिप्ट और पीएचपी के साथ दोनों में एक साथ काम करें तो प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पे इंडिया आ गया, बट हम क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे, नोएडा। तो अगर मैं यहाँ पे सॉरी यहाँ पे सेल्फ की जगह पे स्टैटिक लगा दूंगा तो ये क्या करेगा, किसको कॉल करेगा, हमारे चाइल्ड वाले नोएडा को ले आएगा, राइट। सो इसीलिए हम लोग कहते हैं कि Late Static Binding की हेल्प से आप लोग करंट क्लास के जिसका भी ऑब्जेक्ट बन रहा है उसके करंट क्लास के मेथड्स, स्टैटिक मेथड्स और प्रॉपर्टीज को कॉल कर सकते हो इनहेरिटेंस के अंदर, जब मेथड्स और प्रॉपर्टी का नाम सेम होता है तो। ऑलराइट, सो आई होप ये टॉपिक आपको समझ में आया होगा। इसमें कुछ कंफ्यूजन है, कुछ डाउट है, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। मैं आपसे रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट करूंगी प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड कमेंट सेक्शन के अंदर फीडबैक देना। ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है, अगर आप डोनेशन करना चाहते हो। Thank you guys, thank you so much.